हेलो स्टूडेंट्स तो हम ललद्यद के वाक पढ़ रहे थे, जिसमें हमने यह दूसरा वाक जो है, उसका भावार्थ हमने पढ़ लिया था और साथ ही साथ मैंने कुछ प्रश्न आपको कहे थे कि उस पर आप विचार विमर्श करें। तो आइए उन प्रश्नों के उत्तर को हम जान लें। पहला प्रश्न मैंने किया था, पहली पंक्ति में से ही था से था, खा खा कर कुछ क्यों नहीं प्राप्त होता है? तो इसका उत्तर होगा, ध्यानपूर्वक सुनेंगे, भोग करने से मन ईश्वर से हटता है, मनुष्य की साधना भंग होती है, इसलिए उसे कुछ प्राप्त नहीं होता। ये पहले का उत्तर। दूसरा प्रश्न, न खाने से व्यक्ति अहंकारी कैसे बनता है? तो यहाँ भोग पर संयम रखने से और तपस्या का जीवन जीने से मनुष्य स्वयं को बड़ा त्यागी महात्मा मानने लगता है और इससे उसके मन में अहंकार का जन्म होता है। तीसरा प्रश्न, सम खाने का आशय क्या है? यही पूछा था ना, सम खाने का आशय स्पष्ट कीजिए। तो उत्तर है, सम खाने का आशय है भोगों पर उचित संयम रखना। भोगों पर उचित संयम रखना, ना तो भोग से दूर रहना है, ना ही उसमें लिप्त रहना है, बल्कि उचित भोग करना है। अर्थात न अत्यधिक भोगी बने, न अत्यधिक त्यागी बने। यानी भोग भी करना है और थोड़ा त्याग भी करना है और हमें क्या करना है, इसलिए उचित भोग करना है, ठीक है। ना तो भोग से दूर रहना है, ना ही उसमें लिप्त रहना है, तो उचित संयम रखना है अपने ऊपर। यह है सम खाने का आशय। समभावी किसे कहते हैं? समभावी उसे कहते हैं जो भोग और त्याग के बीच मध्यम मार्ग अपनाता है, जो मध्यम मार्ग अपनाता है, भोग और त्याग के बीच मध्य मार्ग अपनाता है, उसे हम समभावी कहते हैं। बंद द्वार का क्या आशय है? यानी प्रभु मिलन का द्वार। बंद द्वार का क्या आशय है? प्रभु मिलन का द्वार। अच्छा, इस पूरे वाक में या इसमें कवित्री क्या प्रेरणा देना चाहती है, ये प्रश्न था। और उत्तर क्या है? इसमें कवित्री मनुष्य को सहज संयम अपनाने और प्रभु से मिलने की प्रेरणा देती है। क्लियर? चलिए अगले वाक्य की ओर बढ़ते हैं।
आई सीधी राह से गई न सीधी राह, सुषुम सेतु पर खड़ी थी बीत गया दिन आह। जेब टटोली कौड़ी ना पाई, माझी को दूँ क्या उतराई। तो यहाँ सुषुम सेती सुषुम सेतु सुषुम सेतु का मतलब होता है सुषुम्ना नाड़ी के मध्य। यह नाड़ी ईड़ा और पिंगला नामक नाड़ियों के मध्य स्थित है। और माझी यहाँ पर, माझी का मतलब ऐसे नाविक होता है, पार उतारने वाला होता है। तो यहाँ पर माझी ईश्वर है, ठीक है। तो प्रस्तुत वाक्य का भावार्थ इस प्रकार है कि कवित्री कहती है कि मैं आई तो थी सीधी राह पर, किंतु चल पड़ी उल्टी राह पर। आशय यह है कि कवित्री परमात्मा प्राप्ति के पथ पर तो ठीक ही आई थी कि ठीक है, परमात्मा को प्राप्त कौन नहीं करना चाहता है ना, तो उस पथ पर तो ठीक आई थी, किंतु उसने गलती से हठ योग का मार्ग अब पकड़ लिया। वह जीवन भर सुषुम सेतु यानी सुषुम्ना नाड़ी को साधने का प्रयास करती रही, कुंडलिनी जागरण में लगी रही और इसी में सारा जीवन बीत गया। अब उसे दुख है कि अंत में जब उसने अपनी जेब टटोली तो उसमें कुछ भी न था, अर्थात सारा जीवन व्यर्थ हो गया। अब जेब टटोली, अब उसने सोचा कि मैंने क्या क्या किया, तो कौड़ी ना पाई, कुछ भी ना था, अर्थात सारा जीवन व्यर्थ हो गया। अब अब वह परमात्मा को जवाब देने योग्य भी नहीं रही। अब भगवान को क्या जवाब देगी? माझी को दूं क्या उतराई, तो क्या जवाब देगी? यानी उतराई के नाम पर उसके पास कुछ भी शेष नहीं है, ठीक है। उतराई यानी कि जब मृत्यु होती है, परमात्मा से मिलन होता है, तो उनको क्या जवाब देगी कि मैंने क्या किया पूरे जीवन भर, तो इसलिए उतराई के नाम पर उसके पास कुछ भी बाकी नहीं है। क्लियर? अब इसमें से प्रश्न, पहला प्रश्न, गई न सीधी राह से क्या आशय है? गई न सीधी राह से क्या आशय है? दूसरा प्रश्न, सुषुम सेतु किसे कहा गया है? दूसरा प्रश्न, सुषुम सेतु किसे कहा गया है? तीसरा, कवित्री ने अपना दिन कैसे बिता दिया? कवित्री ने अपना दिन कैसे बिता दिया?
और चौथा प्रश्न, यहाँ माझी कौन है? कवित्री उसके सामने क्यों परेशान है? माझी कौन है? कवित्री उसके सामने क्यों परेशान है? तो ये चार प्रश्न हैं जिसके ऊपर आप सोच विचार करेंगे। भावार्थ सुनने के बाद प्रश्नों के उत्तर ज़रूर सोच विचार कीजिए, तभी आप कोई भी प्रश्न कर सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट जो है हमारा लास्ट वाक है ये चौथा। तो इसमें क्या कहते हैं कवित्री? थल थल में बसता है शिव ही, भेद न कर क्या हिंदू मुसलमान। ज्ञानी है तो स्वयं को पहचान, सॉरी, ज्ञानी है तो स्वयं को जान, वही है साहिब से पहचान। ये तो पढ़ते ही समझ में आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, थल थल में बसता है शिव ही, भेद न कर क्या हिंदू मुसलमान, ज्ञानी है तो स्वयं को जान, वही है साहिब से पहचान। तो यहाँ पर साहिब किसे कह रहे हैं? मुश्किल कुछ भी नहीं है इसमें शब्द। शिव यहाँ पर भगवान को कह रहे हैं और थल यानी स्थान, हर जगह, ठीक है। और साहिब यहाँ पर ईश्वर है। साहिब क्या है? ईश्वर है। क्लियर? तो अब प्रस्तुत वाक का जो भावार्थ है वो इस प्रकार है कि कवित्री कहती है कि वह परमात्मा जो है वो कल्याणकारी है, तो ईश्वर थल थल में बसता यानी हर जगह बसता है, ठीक है। थल थल में बसता है शिव ही, तो वह परमात्मा कल्याणकारी है, वह हर जगह विद्यमान है, वह हर जगह विद्यमान है। इसलिए हिंदू हो या मुसलमान, उसे अपनाने में किसी को भेदभाव नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो भेद न कर क्या हिंदू मुसलमान, इसलिए हिंदू हो या मुसलमान उसे अपनाने में किसी को भेदभाव नहीं करना चाहिए। ज्ञानी है तो स्वयं को जान, अर्थात कवित्री कहती है ज्ञानी मनुष्य को संबोधित करके कहती है कि हे ज्ञानी, अगर तू सच्चा ज्ञानी है तो पहले स्वयं को पहचानो, स्वयं को जानो। अपने आत्म रूप को जब आप पहचान जाएंगे, अपने आत्म रूप को पहचानो, आत्मा से ही परमात्मा को जाना जा सकता है। वही है साहिब से पहचान, आत्मा से ही परमात्मा को जाना जा सकता है। क्लियर? एक बार फिर सुन लीजिए। कवित्री कहती है वह परमात्मा कल्याणकारी है, वह हर जगह विद्यमान है, इसलिए हिंदू हो या मुसलमान उसे अपनाने में किसी को भेदभाव नहीं करना चाहिए।
और कवित्री कहती है मनुष्य को संबोधित करते हुए कहती है कि हे ज्ञानी, अगर तू सच्चा ज्ञानी है तो पहले स्वयं को जान, यानी कि अपने आत्म रूप को पहचान, और आत्मा से ही परमात्मा को जाना जा सकता है। साहिब यहाँ ईश्वर है तो आत्मा से ही परमात्मा को जाना जा सकता है। तो इससे संबंधित जो प्रश्न है वो इस प्रकार है। पहला प्रश्न पहला प्रश्न इसमें है, कवित्री अपने प्रभु को किस नाम से पुकारती है और क्यों? देखिए, कवित्री यहाँ पर अपने प्रभु को किस नाम से पुकारती है और क्यों? तो भावार्थ ध्यान से सुना होगा तो पहली पंक्ति में उत्तर मिलेगा। अच्छा, दूसरा प्रश्न, कवित्री कवित्री ज्ञानी को क्या जानने की प्रेरणा देती है? कवित्री ज्ञानी को क्या जानने की प्रेरणा देती है? और तीसरा प्रश्न, ईश्वर की पहचान कैसे हो सकती है? ईश्वर की पहचान कैसे हो सकती है? और चौथा प्रश्न है, कवयित्री सांप्रदायिक भेदभाव से दूर है कैसे? कवयित्री सांप्रदायिक भेदभाव से दूर है कैसे? तो ये तीसरा और चौथा जो दो वाक पढ़ाए हैं, मैंने इनके केवल प्रश्न किए हैं, भावार्थ आपके सामने है, आप उसको ध्यान से सुनिए और प्रश्नों के उत्तर खोजिए, ठीक है। और फिर कल हम इन प्रश्नों के उत्तर के साथ साथ हम पाठ्य पुस्तक के भी प्रश्न उत्तर पर चर्चा करेंगे, तो उनको भी एक बार सरसरी नज़र से देख लीजिएगा, ताकि जब मैं उन प्रश्नों के उत्तर कहूँ तो सहज रूप से यदि आपको भी पहले से आते हों तो आनंद आएगा। तो पढ़िए, ध्यान लगाइए, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ। Till then bye and thank you.